Hello viewers, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास जो डिवाइस है वो है Vivo Y50। तो इसी बॉक्स को इस वीडियो में करेंगे अनबॉक्सिंग और Vivo Y50 से जुड़े सारे Specifications मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो इस वीडियो को देखते रहिए। चैनल पे नए आए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।
और कुछ इस तरीके से हमें Vivo Y50 का बॉक्स नज़र आता है और यहाँ पे जिक्र किया गया है Vivo Y50 और ऊपर इसी वीवो का ब्रांडिंग लगा हुआ है और साथ ही साथ 5000 मिली एम्पेयर यानी 5000 मिली एम्पेयर का बैटरी इस फ़ोन में देखने को मिलेगा। और इस फ़ोन की रैम को लेकर बात करूँ तो यहाँ पे मेंशन किया गया है इस फ़ोन में मिलेगा आपको eight G B RAM, one twenty eight G B storage. बाकी पीछे मेंशन किया गया है इस फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में, जो कि आपको इसमें डिस्प्ले देखने को मिलेगा full H D plus I view display और बाकी यहाँ पे eight G B RAM, one twenty eight G B storage, Qualcomm Snapdragon का यहाँ पे चिपसेट लगा हुआ है। और बाकी देख सकते हो जो कलर है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कलर है जो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। अब Vivo Y50 में आपको तीन कलर नज़र आएगा, स्टोरी ब्लैक, आयरिस ब्लू और साथ ही साथ फेरल व्हाइट। तीन कलर में फ़ोन अवेलेबल रहेगा। तो चलिए इसी बॉक्स को यहाँ पे ओपन करते हैं और देखते हैं क्या कुछ इस बॉक्स के साथ आपको मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे जो सील है इसे ब्रेक कर देते हैं और अंदर इसी बॉक्स में आपको देखने को मिलेगा Vivo Y50। तो Vivo Y50 में क्या कुछ Specifications दिया गया है, डिस्प्ले के बारे में क्या चिपसेट लगाया गया है, इन सारे चीज़ों के बारे में आगे शेयर करने वाला हूँ। जैसे ही इस बॉक्स को ओपन करते हैं कुछ इस तरीके से ऊपर एक वाइट कलर में आपको सेक्शन देखने को मिलेगा। इस सेक्शन को लेकर बात करूँ तो यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट कवर, बाकी यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल और कुछ डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे वीवो की तरफ से दिया गया है। बाकी यहाँ पे कुछ इस तरीके से प्रोटेक्शन के साथ में आयरिश ब्लू कलर में आपको ये फ़ोन देखने को मिल जाता है। और बाकी यहाँ पे I am sticker वगैरह और बाकी कंटेंट्स को लेकर बात करूँ तो यहाँ पे एक एडॉप्टर दिया गया है five volt and two ampere का ये एडॉप्टर यहाँ पे देख सकते हो, यानी बेसिक सा एक एडॉप्टर दिया गया है इस फ़ोन के साथ में।
जो कि है
और यहाँ पे आपको मिलेगा एक टाइप सी केबल। जी हाँ, इस फ़ोन के साथ टाइप सी केबल दिया गया है। और यहाँ पे आपको एक बढ़िया सा हेडफोन Vivo Y50 में देखने को मिलता है। बाकी चलिए इसी प्रोडक्शन से Vivo Y50 को निकालते हैं और यहाँ पे देख सकते हो लुक्स एंड डिज़ाइन डेफिनेटली काफ़ी बेहतरीन लग रहा है फ़ोन का। जो कलर है आयरिश ब्लू कलर है, बहुत ही अट्रैक्टिव कलर यहाँ पे नज़र आ रहा है। फ़ोन का पीछे का लुक्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ग्लॉसी टाइप डिज़ाइन के साथ में आपको ये पीछे का बॉडी मिलता है। जो बॉडी है पॉलीकार्बोनेट का है, प्लास्टिक बॉडी के साथ ये फ़ोन आता है। और फ्रेम जो है वो भी यहाँ पे प्लास्टिक का है, लेकिन फ्रंट में आपको प्रोटेक्शन भी स्कॉच का देखने को मिल जाता है।
फ़ोन का लुक्स एंड डिज़ाइन डेफिनेटली काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे लग रहा है पीछे से। फ़ोन का यहाँ पे आपको वीवो का ब्रांडिंग और साथ ही साथ यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर और यहाँ पे जो कैमरा मॉड्यूल है, खास करके यहाँ पे चार कैमरा लगाया गया है एलईडी फ्लैश के साथ में, वो बहुत ही ज़्यादा फ़ोन को अट्रैक्टिव बनाता है। अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन की थिकनेस को लेकर तो 9.1 mm का इस फ़ोन में आपको थिकनेस दिया गया है और जो वेट है 197 ग्राम इस फ़ोन का वेट है, वज़न है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो पावर बटन और साथ ही साथ वॉल्यूम रखकर राइट साइड में इस फोन का देखने को मिलेगा। नीचे speaker grill, type C port, एक प्राइमरी माइक्रोफोन और 3.5 mm ऑडियो जैक यहाँ पे राइट साइड में दिया गया है। और बाकी इस साइड से देखेंगे तो यहाँ पे सिम ट्रे नजर आएगा। जो सिम ट्रे है इस फोन का वो ट्रिपल स्लॉट है, यानी दो nano SIM and micro SD card लगा सकते हो आप to two fifty six G B. तो ओवरऑल बात करूँ इस फोन के looks, design and build quality को लेकर तो मुझे काफ़ी शानदार ये डिवाइस लगा। वैसे मैं आपको इस फोन का looks, design and build quality और ख़ास करके ये जो कलर है आयरिश ब्लू कलर, ये आपको कैसा लगा नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताइए और अच्छा लगा तो इस वीडियो के लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और चलिए फ़ोन को ऑन करते हैं और फटाफट से यहाँ पे जो सेटअप है इसे सेट कर देते हैं और बात करते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले को लेकर। जो डिस्प्ले है डेफिनेटली काफ़ी अट्रैक्ट करेगा, आ, क्योंकि ये जो डिस्प्ले है 6.53 इंचेस का डिस्प्ले है, I P S L C D दिया गया है इस फ़ोन में और जो डिस्प्ले रेजोल्यूशन है वो फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में ये डिस्प्ले आता है। इन डिस्प्ले कैमरा के साथ में आपको यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। देख सकते हो कोने में आपको यहाँ पे कैमरा लगाया गया है जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है, यानी जो साइज है डिस्प्ले का 6.53 इंचेस का है, डेफिनेटली अच्छा है। और जो रेजोल्यूशन है फुल एच डी प्लस, जो पिक्सल्स देखने को मिलेगा 1018 टू 2400 का पिक्सल्स देखने को मिलेगा। और जो यहाँ पे आपको पीपीआई है 403 का पीपीआई इस फोन में देखने को मिलेगा। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो को लेकर बात करो तो 83.1% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है और जो एस्पेक्ट रेशियो दिया गया है ट्वेंटी इस टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल बात करूँ इस फोन के डिस्प्ले क्वालिटी को लेकर, डेफिनेटली काफी अच्छा डिस्प्ले दिया गया है, यानी जो डिस्प्ले के मामले में गेमिंग एक्सपीरियंस या फिर वीडियोस के मामले में जो एक्सपीरियंस रहेगा काफी अच्छा होगा। ऑफलाइन मार्केट के हिसाब से, प्राइस के हिसाब से जो इसमें डिस्प्ले दिया गया है मुझे काफ़ी डेफिनेटली अच्छा लगा। अगर बात करूँ इस फ़ोन की परफॉर्मेंस को लेकर, जो रैम है इस फ़ोन का एट जी बी रैम है, one twenty eight G B storage और इसमें micro S D card support भी करता है अप टू two fifty six G B तक। बाकी जो एंड्रॉयड वर्जन मिलता है वो टेन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और जो ऑपरेटिंग सिस्टम है फन टच ऑपरेटिंग सिस्टम टेन दिया गया है। जो चिपसेट लगाया गया है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 665 का चिपसेट लगाया गया है, 11 नैनोमीटर चिप्स, चिपसेट है, जो फैब्रिकेशन है 11 नैनोमीटर है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और जो जीपीयू है एड्रीनो 610 का जीपीयू लगाया गया है, यानी eight G B RAM, one twenty eight G B storage, Adreno six one zero का GPU, octa core processor Qualcomm Snapdragon 665 का Android version 10, Funtouch operating system 10 के साथ में बढ़िया परफॉर्मेंस होगा। गेमिंग के मामले में फ़ोन कैसा होगा, जो परफॉर्मेंस मिलेगा डेफिनेटली काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन अगर प्रो प्लेयर हो तो डेफिनेटली थोड़ा सा हो सकता है आपके लिए इस फ़ोन में गेमिंग के मामले में दिक्कत हो। वहीं अगर बात करूँ इस फ़ोन की बैटरी के मामले में, जो बैटरी लगाया गया है इस फ़ोन में वो 5000 मिली एम्पियर आवर का बैटरी इस फ़ोन में दिया गया है, यानी फुल डे बैकअप आपको यहाँ पे बैटरी के मामले में इस फ़ोन में देखने को मिलेगा। टाइप सी पोर्ट के साथ में आता है।
तो बैटरी
बैटरी के मामले में भी आपको यहाँ पे Vivo Y50 में कोई भी कमी नज़र नहीं आएगा, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे निराश होगा क्योंकि यहाँ पे फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं दिया गया है। अगर बात करूँ इस फ़ोन की फिंगरप्रिंट स्कैनर फेस अनलॉक को लेकर, तो इसमें आपको पीछे फिंगरप्रिंट स्कैनर लिया दिया गया है। बाकी इसमें फेस अनलॉक का भी ऑप्शन अवेलेबल देखने को मिलेगा, यानी सिक्योरिटी के मामले में फिंगरप्रिंट स्कैनर, फेस अनलॉक और पिन पैटर्न का आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे सेट कर देते हैं और बाद में परफॉर्मेंस क्वालिटी देखेंगे कि किस तरीके से परफॉर्मेंस करता है ये फ़ोन फिंगरप्रिंट के मामले में और फेस अनलॉक क्या तेज़ी तरीके से फ़ोन अनलॉक होगा या नहीं। तो यहाँ पे हमने फिंगरप्रिंट को सेट कर दिया है, फेस अनलॉक भी चलिए सेट कर देते हैं और इसके बाद हम यहाँ पे टेस्ट करेंगे इस फ़ोन का फिंगरप्रिंट स्कैनर। तो यहाँ पे देख सकते हो जो फेस अनलॉक है काफ़ी तेज़ी तरीके से काम कर रहा है, स्लो नहीं होगा। जैसे ही यहाँ पे मैं यहाँ पे फ्रंट पे अपने चेहरे को ला रहा हूँ, फ़ोन अनलॉक हो रहा है फेस अनलॉक के मामले में। बाकी फिंगरप्रिंट स्कैनर देख सकते हो काफ़ी फास्ट है, यानी Vivo Y50 में आपको fingerprint scanner and face unlock slow नहीं होगा, फास्ट काम करेगा। अब चलिए फिलहाल बात कर लेते हैं इस फोन की कैमरा को लेकर। इसमें जो प्राइमरी कैमरा है थर्टीन मेगापिक्सल का है और जो दूसरा कैमरा है एट मेगापिक्सल, टू मेगापिक्सल तीसरा कैमरा है और जो चौथा कैमरा है टू मेगापिक्सल, यानी thirteen plus eight plus two plus two megapixel का पीछे चार कैमरा दिया गया है। कुछ फोटोज यहाँ पे क्लिक किया है मैंने, देख सकते हो। जो प्राइमरी कैमरा है थर्टीन मेगापिक्सल का है और जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है इसमें आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा लगाया गया है। अपर्चर एफ टू पॉइंट जीरो के साथ में आता है और क्वालिटी देख सकते हो ज़बरदस्त है सेल्फी के मामले में। इस फोन में आपको आ, फोटो देखने को मिलेगा। बाकी जो रियर कैमरा है thirteen megapixel aperture F two point two के साथ में आता है। अल्ट्रा वाइड एंगल के लिए यहाँ पे टू एट मेगापिक्सल का कैमरा लगाया गया है, अपर्चर एफ टू पॉइंट टू के साथ में आता है। तीसरा जो कैमरा है वो यहाँ पे टू मेगापिक्सल का है, अपर्चर एफ टू पॉइंट फोर के साथ में आता है मैक्रो शॉट के लिए। और जो चौथा कैमरा है यहाँ पे टू मेगापिक्सल का है, अपर्चर एफ टू पॉइंट फोर के साथ में आता है, जो डेप्थ सेंसर के लिए लगाया गया है। यानी ओवरऑल बात करूँ थर्टीन मेगापिक्सल का रियर कैमरा है और सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा। कैमरा में थोड़ा सा हो सकता है आपको रियर कैमरा में थोड़ा सा कमी देखने को मिले, लेकिन ओवरऑल जो परफॉर्मेंस होगा कैमरा के मामले में अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं इस फोन के प्राइस को लेकर। जो Vivo Y50 है, जिसमें eight G B RAM, one twenty eight G B storage, six point five three inches का इन डिस्प्ले कैमरा वाला डिस्प्ले दिया गया है, फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 665 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर। बाकी इसमें 5000 मिली एम्पियर का बैटरी, क्वाड रियर कैमरा दिया गया है, 16 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा है। और इस फोन का जो इंडिया का प्राइस रखा गया है वो है seventeen thousand nine hundred and ninety rupees, यानी ऑलमोस्ट 18,000 का ये डिवाइस है। तो 18,000 के डिवाइस के हिसाब से Vivo Y50 आपको कैसा लगा? मुझे डेफिनेटली ऑफलाइन के मार्केट के हिसाब से काफ़ी अच्छा प्राइस में ये फ़ोन लगा। वैसे में Vivo Y50 आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करना ना भूले। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो के लिए लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और रोजाना ऐसे ही अनबॉक्सिंग वीडियोस लाता रहूंगा, तो मेरे साथ बने रहिएगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।